अभी तक आपने देखा how to get lucky में, इसका नौ जनम का प्यार होता है, बेईचीन, लेंच चिला कर बोलता है, बेईचीन, मेरे जनम का प्यार बेईचीन है, ये कैसे हो सकता है, और वो बैठ जाता है, उटकर, नहीं ये नहीं हो सकता है, कौइंड क्यों नहीं जनम में, क्या गल प्रिंटिक डिलेसंशिप दिया मुझे तुम इसके लिए लायक हो तुमारा इस्टेटस चील लेना चाहिए कोई लिंक की आवाज सुन लेती है और बोलती है क्या होगिया लिंक तुम अचानक से इतने जोड से क्यों चिला रहे हो लिंग बोलता है कुछ नहीं मैं पढ़ाई चिंता हो रहेती थोड़ा फिर वह दोनों सोचने लगता कुछ देर लिंक बोलता है क्या हम लोग साथ में हमेशा रहेंगे ना मैं सही कहना क्या तुम ऐसे क्यों बोलेरे हो लिंक क्या हम लोग DF को पोल कर बोलती है हाँ जरूर लेकिन तुम्हेय से पहला हटाना पड़ेग लिन बोलता है हां तुमने सही कहां मैं ज्यादा ही चिंता कर रहा था इसके लिए मैं अपना पोड़ा कोजिस करूंगा कि अंकल यह उडिन प्लैंक को हटा देगा अपने सही गुड नाइट फिर कौन बोलती है गुड नाइट फिर अगले दिन क्लास में उस लोग बात कर रह होता है उसमें सही लड्की बोलते है क्या तुमने सुना आज एक नया इंग्लिस टीचर आने वालई है दुसरा नर्की बोलती है हां मैस वह बहुत जयाधा सुन्दर है रिक हमें बोलता है सुलग को कॉई और नहीं हो गी महां पर एक लड़का बोलता और लिए वन मैं फिर से यहां पर आजाएंगे तब तक एक नया इंग्लिस टीचर उनके जगा में रहेगा और बोलता है आजाए मिसेज डुआन उसे समय सिस्टम से नोटिफिकेशन आता है और बोलता है मिशन है डुआन के चीक को किस करना मिशन लेवल है एक और तुम्हें ही नाम मिलेगा दो पॉइंट फिर वो अपने मन में सोचता है डुआन जान दिन को किस करना वो भी चीक में टीचर डुआन वो नहीं होगी साय फिर मिसेज डुआन अंदर आ जाती है लिंक बोलता है फूफ यह वो नहीं है लेकिन सभी लोग सेज बोल रहे हैं कि वह सही में बहुत ही जाकर बोलता है डुआन जंजन गौन बोलती है क्या हो गया लिंग फिर वो बुरा आदमी लिंक को बोलता है लिंग क्या तुम फिर से मुशिबत देखना चारहे हो गया मिसेज डुआन बोलती है मैं कभी नहीं सोची थी कि मेरा नाम सुनकर इस्टूटेन इतना फिर कुछ देर के बाद क्लास खतम हो जाता है फिर मिसेज डुआन क्लास के बाहर जाने वाली होती है उस समय वो बोलती है ओ मैं भूली गई लिंग मेरे साथ ऑफिस में आओ फिर लिंग ऑफिस में जाने लगता है ऑफिस के अंदर सावाज आता है उसमें से एक आदमी बो ऑपाऊ गेड़्यून उन दोनों को बोलती है कि कोई जर्वत नहीं है मैं तुम दोनों को पारिषान करना नहीं चाहती हूं भी वह में बोलता है यह गाठाज में थिर्लिक माच करने दो है नहीं मुझे फिर वो दोनों सॉप्ट हो जाते कुछ देर के लिए फिर दोनों बोलते हैं ठीक है जिन अपने मन में बोलता है ये कैंसे टाइम में जीरी है ये इतना ताकतवर कैसा है फिर वो समाल लेकर डुआन के पीसे पीसे चनले लगता है फिर वो अपने मन में सूचता है कि वो क्या कर दिए मेरे बारे में अगर वो मुझे मारना चाहती है तो वो मेरे घर पर हमला कर सकती थी ना लिकनी यह क्यों टीशर बन गई यह सायद को इंसिटेंट होगा दोनों को नाम एक ही हो मैं ऐसे ही बोल सकता हूं कि दोनों अलग ही दिखते हैं मिस्ट वान बोलती है ओ नो तु वो से देख लेता है और अपने मन में शॉक्त होकर बोलता है यह तो वही है मिस्ट वान बोलती है क्या हो गया ऊपर आजाओ मुझे माप करना मैं आज सुबह कोई याई हूं यहां पर इसलिए इतना खाली है और साब भी नहीं है तुम जहां चाहों वहां पर बैठ सकते हो और वो सामान काफी के टेबल में रखने ना लिन बोलता है कोई जरुवत नहीं है तो मैं यहाँ से जाँ रहा हूं फिर मिस्ट वान बोलती है मुझे तुमसे कुछ काम है इसलिए मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूं टीचर आफिस में बोलाने का मेटारीजन तुम्हे यह समान पोचाने का नहीं था फिर वो फिर इसे पानी निकाल कर बोलती है पहले यह पानी पेलो तुम लिन बोलता है मुझे पानी के कोई जर्मत नहीं है क्या तुम्हें यह बता सकते हूं मेरे साथ तुम्हारा क्या बिजनस है मुझे कुछ काम करना है नहीं से लग बोल रह और मैं तुम्हारे English T-shirt होने के कारण और मैं ऐसे बैट नहीं सकती हूँ इसलिए मैं तुम्हें टूशन दूंगी लिन उसे दूर हट जाता और बोलता है नहीं इसके कोई जरुवत नहीं है मेरे English सुधना भी बेकार नहीं है आपको चिंता लेने के कोई जरुवत नहीं है फ क्योंकि मैं उसे सीरियस कभी नहीं लेता था आपको मुझे कोई एक्स्ट्रा पढ़ाने की जरुवत नहीं है मिस्नुहन बोलती है मैं समझ सकती हूँ तुम्हें कैसा लग रहा लेकिन लड़की हो लेकिन होनेस लड़के ही अच्छे लगते हैं फिर मुझे प्रूब करो फ कि मैं ट्विशन की कोई जरुवत नहीं है लिंट बोलता है ठीग है तुमने यह बोला तो मैं सही में करूंगा इसे डवान बोलती है इतना मत भागो मैं अभी तक अपना बातें खतम नहीं की हूँ अगर तुम्हें एक गलत की है मैं तुम्हारा ये जीए काट लूँगी लिन चिला कर बोलता है यह तो सोटा सा मामल है अब हुती सक्त हो गए है अब तो मेरा जी काट रूत हो गया मिस्गुण बोलती है यह थोड़ा सब सक्ति है लेकिन यह मैं तुमःणी मंदद करने के लिए कर रही हूँ यह थोड़ा से धortalाव हो सकता है क्योंकि तुमने मुझे चैलेंज किया है मैं तुम्हारा जी नहीं काट हूंगी तुम्हें कुछ और पनिश्मेंट देदूंगे यह पॉसिबल है लिन बोलता है यह अच्छा बात नहीं है अगर मैं नहीं कर पाया तो मुझे पनिश किया जाएगा और अगर मैं कर लिया तो क्या मुझे कोई इनाम नहीं मिलेगा मिस दुवान बोलती है ओके तुम अपना इनाम चुन सकते हो अगर तुम पास कर लिये तो तो क्या चाहिए नाम में तुम्हें लिन बोलता है मैं चाहता हूं कि मैं चाहता हूं कि मैं चाहता हूं कि तुम्हें मैं किस करूँ रहांगा दीचर मिसलोन अपने मन में सोचती है जैसा में सोच रही थी कि मैं उसतरा की कपड़े पहन लूंगी जैसा मैं अगली वार पहाई थी वह सही में मुझे फ्लरट करे गया और मैं जैसे कपड़े पैनती थी पहले तो तुम ढ़र कि कभी नहीं रोकते है। मिस्दुवान लिनको बोलती है, ठीक है ये डिल रहा हो, मैं तुम्हें किश करने दूंगे। अगर तुम कामयाब हो गए तो तुम कहीं पर भी किश कर सकते ह। अगर तुम कर नहीं पाए तो मैं तुम्हारी जी काट दूँगी लिन बोलते हैं कोई प्रॉब्लम ने अब इस्टार्ट करी है मैं इस दुवान अपने मन में बोलती है यहां तक कि ब्रीट्रिस लोकों भी इतने सारे वर्ट पाता नहीं होगे तुम मरने वाले हो ठड़की लिन अपने मन में सोचता है मैंने अलग बुक से इंग्लिस देख लिया है मुझे सब कुछ पता इसके बाड़ में अब मैं तुम्हारे की फेस को कि इससे बाढ़ दूँगा उससे मैं डुवान का फोन आता है और बोलती है मुझे माप करना लेकिन यह मेरे पैरेंट का फोन है मुझे को समय दो फिर मिस दूआन अलग सा लेंग्वेश में बात करती है जिन अपने मन में बोलता है यह साइध इसका होम टाउन का लेंग्वेश है मुझे समझ में नहीं याड़ा इसका लेंग्वेश को क्या कोई ऐसा एक्सप्रेशन बनाता है कि वो अपने फैमली से बात कर रहे होता है कुछ तो बात है फिर वो अपने फोन निकाल कर देखता है उसमें लिखा होता है हचार लेंग्वेश यह हैविलेटी तुम्हें हर लेंग्वेश समझ में आएगा लेकिन तुम बोलने पाऊगे इसका तीन पॉइंट सिप लगेगा फिर लिए उसे खडीर लेता है फिर उसे दुवान की लेंग्वेश समझ में आने लग जाता है